जय विज्ञान बच्चों। बच्चों, आज हम व्याकरण से पाठ चौदह मुहावरे लेंगे। तो मुहावरे आप पहले भी कर चुके हो तो हम आगे के कुछ मुहावरे लेते हैं। एक बार जो इसमें है, हम एक बार रिवाइज कर लेते हैं। ताजमहल देखकर वरुण हैरान रह गया। ताजमहल देखकर वरुण ने दांतों तले उंगली दबा ली। अब ये दांतों तले उंगली दबा ली, ये क्या है? एक मुहावरा है। सांप को देखते ही महिमा घबरा गई। सांप को देखते ही महिमा के हाथ पैर फूल गए। तो ये हाथ पैर फूल गए क्या है? ये मुहावरा है। तो सेकंड में जो सेंटेंस लिखे हैं वो मुहावरे में लिखे हैं। तो हम आगे के कुछ मुहावरे पढ़ लेते हैं। कान कतरना। कान कतरना का अर्थ है चालाक होना। आजकल के बच्चे बड़े लोगों के कान कतरते हैं, यानी कि बहुत चालाक हो गए हैं। दांत खट्टे करना, बुरी तरह हराना। चिकना घड़ा, कुछ भी असर ना होना। चिकना घड़ा का अर्थ होता है कुछ भी असर ना होना, तो हमें उस पर वाक्य हम अपने हिसाब से कुछ भी बना सकते हैं कि हमें किसी की बात नहीं समझ में आ रही है तो हम एक कोई भी सेंटेंस बना सकते हैं। राहुल को कितना भी समझा लो, वह तो एकदम चिकना घड़ा हो गया है। हाथ बटाना, मदद करना। पानी पानी होना, शर्मिंदा होना। नेक्स्ट है अंग अंग ढीला होना। अंग अंग ढीला होना का अर्थ है बहुत अधिक थकना। तो जैसे हम थक जाते हैं तो बोलते हैं कि हम, मेरा अंग अंग ढीला हो गया है। आकाश पाताल एक करना, बहुत कोशिश करना। कक्षा में सब सर्वाधिक अंक प्राप्त करने के लिए ईशा ने आकाश पाताल एक कर दिया। कमर कसना का अर्थ होता है तैयार करना, तैयार होना। वार्षिक परीक्षा के लिए सभी विद्यार्थियों ने कमर कस ली है, तो सभी की परीक्षा भी आने वाली है। बाग बाग होना, बहुत खुश होना। तो जब मैंने कक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त किया तो मेरे माता पिता का दिल बाग बाग हो गया। तो आप अपने हिसाब से भी सेंटेंस बना सकते हो। नेक्स्ट है आपे से बाहर होना, मतलब बहुत क्रोधित होना। अपने पुत्र की चोरी के आरोप में पकड़े जाने पर पिता आपे से बाहर हो गए। घुटने टेकना, हार मानना। भारतीय सेना के सामने शत्रु सेना ने घुटने टेक दिए। ईद का चांद होना, बहुत दिनों बाद दिखाई देना। ईद का चांद होना का अर्थ होता है बहुत दिनों बाद दिखाई देना। तो आप कोई भी वाक्य इसके ऊपर बना सकते हो। पीठ दिखाना, हार मानकर भाग जाना। वीर पुरुष मैदान में कभी पीठ दिखा, पीठ नहीं दिखाते।
भीगी बिल्ली बनना मतलब बहुत डर जाना। प्रधानाचार्य जी की कक्षा में आते ही सभी बच्चे भीगी बिल्ली बन गए। भीगी बिल्ली का अर्थ है बहुत डर जाना। फूला ना समाना, बहुत खुश होना। चित्रकला प्रतियोगिता में प्रथम स्थान प्राप्त करने पर अभिनव फूला ना समाया। तो फूला ना समाने का अर्थ होता है बहुत खुश होना। नेक्स्ट, कुछ अन्य मुहावरे और उसके अर्थ भी आपकी बुक में हैं। ये पेज नंबर सिक्सटी नाइन पर है, वो भी आपको करने होंगे। नाक कटना, इज्जत कम होना। नाक ऊँची होना, इज्जत बढ़ना। नाक ऊँची होने का अर्थ होता है इज्जत बढ़ना। घोड़े बेचकर सोना, उसका अर्थ होता है निश्चिंत हो जाना, बेफिक्री, बेफिक्र हो जाना, है ना। निश्चिंत का अर्थ होता है बेफिक्र होना होना। आकाश के तारे तोड़ना, असंभव को संभव करना। किसी भी काम को हम बोलते हैं कि ये नहीं हो पाएगा, लेकिन नहीं, हम करते हैं, मतलब संभव असंभव काम भी हम संभव बना देते हैं। चंपत हो जाना का अर्थ होता है भाग जाना। बोलते हैं ना कभी-कभी मुहावरे में कि वह चंपत हो गया। पीठ थपथपाना, पीठ थपथपाना का अर्थ होता है शाबाशी देना। जब भी हम कक्षा में कुछ अच्छा कार्य करते हैं तो अध्यापक आपके पीठ थपथपाते हैं तो उसका अर्थ होता है शाबाशी देना। किस्मत चमकाना, चमकना, भाग्य खुलना। किस्मत चमकना का अर्थ है भाग्य खुलना। रंग उड़ जाना, उसका अर्थ होता है घबरा जाना। रंग उड़ जाना का अर्थ होता है घबरा जाना। जैसे चेहरे का ही रंग उड़ गया, हम ऐसे बोलते हैं उसके चेहरे का, मुझे देखते ही उसके चेहरे का रंग उड़ गया। हवा से बातें करना का अर्थ है बहुत तेज दौड़ना। हवा से बातें करने का क्या अर्थ है? बहुत तेज दौड़ना। मुंह की खाना, बुरी तरह हारना। तो आपको ये मुहावरे इसी तरीके से करने हैं और इसमें दी गई सारी एक्सरसाइज भी आपको खुद से करनी होंगी। तो बच्चों, अब हम आ, अपने कुछ हिंदी के महीनों के नाम यहाँ पर बोलेंगे और हिंदी के महीनों के नाम अलग होते हैं। अब हम लोग जनवरी फरवरी तो बोलते हैं, लेकिन हिंदी के महीनों के नाम अलग होते हैं। तो बच्चों, यह तुम जानते हो कि साल में बारह महीने होते हैं। इन महीनों का क्रम सूर्य की स्थिति के आधार पर होता है। ठीक उसी प्रकार हिंदी में भी बारह महीने होते हैं। इनका क्रम चंद्रमा की स्थिति के आधार पर होता है। तो जो पहला महीना होता है वो है चैत्र, दूसरा वैशाख, तीसरा ज्येष्ठ, चौथा आषाढ़, पांचवा श्रावण, छठा भाद्रपद, सातवां अश्विन, आठवां कार्तिक, नवा मार्गशीर्ष, दसवां पौष और ग्यारह, ग्यारहवां माघ और बारहवां फाल्गुन। तो हिंदी के भी ये बारह महीने होते हैं जिनके ये नाम हैं। तो आपको इनके नाम जो हैं इसी तरीके से पढ़ने होंगे और लर्न करने होंगे। तो बच्चों हम नेक्स्ट जो चैप्टर लेंगे वो बहुत छोटा ही है, वो व्याकरण से ही सूचना लेखन, जिसको हम नोटिस राइटिंग बोलते हैं। हम स्कूल में भी देखते हैं किस तरीके से सूचना लेखन होता है, बोर्ड पर लिखा जाता है। तो विद्यालय के सूचना पट पर आपने अक्सर सूचनाएँ लिखी देखी होंगी। यदि आपको सूचना पट पर कोई सूचना लगानी हो तो कैसे लिखेंगे? सूचना पट किसको बोला जा रहा है? यानी कि एक बाहर आप जब विद्यालय के बाहर देखते हो तो एक बोर्ड लगा रहता है, तो वहाँ पर हम कुछ सूचनाएँ लिखते हैं। तो सूचना पट पर सूचना लिखते समय कुछ बातें ध्यान में रखनी चाहिए। सूचना पट पर लिखी जाने वाली सूचना स्पष्ट तथा सरल शब्दों में लिखी होनी चाहिए। सूचना को आकर्षक बनाने के लिए रंगों तथा चित्रों की सहायता ली जा सकती है। सूचना में दी गई जानकारी संक्षिप्त होनी चाहिए, मतलब सूचना जो है सिर्फ उसी से रिलेटेड होनी चाहिए, संक्षिप्त का अर्थ है छोटी ही होनी चाहिए। अब जैसे आप देख सकते हो इसमें सूचना ऊपर आवश्यक सूचना लिखेंगे हम। सबसे पहले जो हेडिंग होगी हमारी आवश्यक सूचना, और एक हमें सूचना लिखनी है कि पानी की बोतल आपकी खो गई है स्कूल में, तो आपको वो सूचना बोर्ड पर लिख देनी है। तो कल खेल के मैदान में मेरी पानी की बोतल रह गई थी, बोतल पीले रंग की है तथा उसके ऊपर लाल रंग के फूल बने हैं। यदि किसी को मिले तो कृपया सूचित करें। अक्षिता जैन इसमें नाम लिखा हुआ है, उसमें आप अपना नाम लिखेंगे और अपनी कक्षा का नाम लिखेंगे और सेक्शन लिखेंगे। तो इस कोई भी चीज़ खो सकती है, घड़ी खो सकती है या बुक खो सकती है, टिफ़िन खो सकता है, तो उसकी सूचना हम इसी तरीके से लिख सकते हैं। जैसे कल खेल के मैदान में मेरी घड़ी खो गई थी तो हम घड़ी के लिए लिख सकते हैं। मेरा टिफ़िन खो गया था तो टिफ़िन इस रंग का है, घड़ी काले रंग की है। किस आपको उसकी बस डिटेल देनी है, उसकी विशेषता बतानी है कि वो कैसी है, और बाकी आपको कृपया सूचित करें। यदि किसी को मिले तो कृपया सूचित करें। तो ये वर्ड, ये सेंटेंस ज़रूर लिखना है। उसके बाद आपको अपना नाम और सेक्शन का आ, नाम लिखना है, कौन सी कक्षा में हैं आप और किस सेक्शन में है वो लिखना है आपको। तो आपको इसी तरीके से आ, सूचना का ये देखना है कि हमें कैसे करनी है।
नेक्स्ट जो हम चैप्टर लेंगे, विज्ञापन लेखन। तो विज्ञापन लेखन मतलब एडवर्टाइजिंग, एडवर्टाइजमेंट। तो हम टीवी पर देखते हैं कितने सारे एडवर्टाइजमेंट आते हैं, तो उसको अगर हम खुद से बनाएं तो हमें समझ में आएगा कि किस तरीके से हमको वो थीम लिखनी चाहिए। तो इसी तरीके से हम कलरफुल विज्ञापन बना सकते हैं। जैसे इसमें कुछ विज्ञापन दिए हुए हैं, एक पेंसिल के लिए विज्ञापन बनाया हुआ है, लंबे समय तक चलने वाली अविरल पेंसिल है निराली। अब अविरल जो है इसमें पेंसिल का नाम दिया रखा है, तो आप कुछ भी नाम लिख सकते हो। और पेंसिल कैसी है, सस्ती है, सुंदर है, टिकाऊ है, तो आप अपने शब्दों में पेंसिल की पेंसिल के लिए अच्छा अच्छा कुछ लिख सकते हो और उसका नाम दे सकते हो और उसी तरीके से आप विज्ञापन लिख सकते हो। तो विज्ञापन बनाना बहुत इजी होता है, इसमें आप अपना ड्राइंग, अपना आर्ट भी यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट आप देख रहे हो कि गर्मी से राहत दिलाए नाटू शरबत। अब आपकी बुक में नाटू शरबत लिखा हुआ है और सबके मन को भाए, तो आप कोई भी आ, ना शरबत का नाम लिख सकते हैं, बना सकते हैं। और शरबत कैसा होता है, ठंडा ठंडा, कूल कूल। तो इस तरीके से आप उसकी कुछ अच्छी सी पिक्चर बनाकर आप उसको एक एडवर्टीज़मेंट के रूप में बना सकते हैं। और जैसे इसमें लिखा हुआ है कि, और आपने हमेशा देखा होगा आपके घर में न्यूज़पेपर आता है तो न्यूज़पेपर में एडवर्टीज़मेंट होते हैं, एडवर्टीज़मेंट होते हैं बहुत सारी चीज़ों के, टेलीविज़न के, फ्रिज के, एसी के, बहुत सारे टेली एडवर्टीज़मेंट होते हैं। तो आपको क्या करना है, कुछ एडवर्टीज़न एडवर्टीज़मेंट अपनी बुक से या मैगज़ीन से कट करके आपको अपनी नोटबुक में उसको स्टिक करना है। तो आपको समझ में आएगा कि एडवर्टीज़मेंट क्या होता है, विज्ञापन क्या होता है। तो आपको इसी तरीके से इसकी प्रैक्टिस करनी है कि विज्ञापन क्या होता है। टीवी में आप अक्सर देखते ही हो कि किस तरीके से विज्ञापन इतने सुंदर सुंदर होते हैं। और हम टीवी में जब भी हम कोई भी चीज़ देखते हैं तो बीच में एडवर्टीज़मेंट तो ज़रूर आते ही आते हैं, आधे से ज़्यादा तो उसमें टाइम एडवर्टीज़मेंट का ही जाता है। तो आप देखिए किस तरीके से ये विज्ञापन बनते हैं और हम उसमें अपनी क्रिएटिविटी भी दिखा सकते हैं कि हम उसको कितने और सुंदर और अच्छे।